क्या Bihar के RajPal से भी बड़े हो गए हैं अभी IAS अधिकारी? आधे घंटे तक इंतजार किया और इंतजार करने के बाद फिर कुछ और ही हुआ। नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar शिक्षा विभाग के एसीएस KK Pathak पहले सीएम नीतीश कुमार की बातों को नहीं मानते हैं। सवाल उठता है कि क्या सीएम नीतीश कुमार से बड़े हो गए हैं IAS अधिकारी? और अब RajPal जब उन्हें बैठक में बुलाते हैं तो उस बैठक में शामिल नहीं होते हैं। दरअसल आपको बता दें कि KK Pathak इन दिनों काफी ज्यादा सुर्खियों में हैं। शिक्षा विभाग और rajbhawan आमने सामने है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak वीसी की बैठक को लेकर लगातार RajPal के सामने खड़े नजर आ रहे हैं। तो वहीं दूसरी ओर rajbhawan में कल KK Pathak को RajPal ने बुलाया था। RajPal आधे घंटे तक इंतजार भी KK Pathak का किए, लेकिन KK Pathak वहां पर नहीं पहुंचे। सवाल ये खड़ा होता है कि क्या RajPal से भी KK Pathak बड़े अब हो गए हैं? rajbhawan और शिक्षा विभाग के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा। इस बात पर फिर से मुहर तब लग गई जब शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव कल भी RajPal सह कुल अधिपति राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर के बुलावे पर rajbhawan नहीं पहुंचे। ऐसा दूसरी बार हुआ है कि जब rajbhawan से बुलावा KK Pathak को आया है और वो नहीं गए हैं। इतना ही नहीं, RajPal आधे घंटे तक इंतजार भी करते रहे, लेकिन इसके बावजूद KK Pathak नहीं आए तो RajPal एक कार्यक्रम में शामिल होने के लिए चले गए। बताया जा रहा है कि RajPal राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर के प्रधान सचिव रॉबर्ट एल चोंगथू ने इसको लेकर शिक्षा विभाग के एसीएस KK Pathak को पत्र भेजकर आने को कहा था। rajbhawan में IAS KK Pathak को 10 बजे पहुंचना था। RajPal के प्रधान सचिव रॉबर्ट एल चोंगथू इसको लेकर IAS KK Pathak को पत्र भेजकर आने को कहा था। 30 मिनट इंतजार करने के बाद RajPal एक कार्यक्रम में शामिल होने के लिए रवाना हो गए। वहीं अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद कार्यकर्ता ने KK Pathak का विरोध किया। कार्यकर्ताओं ने KK Pathak के आवास का घेराव करने पहुंचे। इन लोगों ने जमकर हंगामा किया। शिक्षा विभाग के एसीएस KK Pathak के इस्तीफे की मांग की। हालांकि सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और कार्यकर्ताओं को रोकने की कोशिश की। पुलिस और कार्यकर्ताओं के बीच हल्की झड़प भी हुई। तो आप देख सकते हैं कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak किस तरीके से अड़ियल हो गए हैं। KK Pathak को rajbhawan की तरफ से पत्र भेजा जाता है, लेटर भेजा जाता है, उन्हें बुलाया जाता है, लेकिन KK Pathak कल पहुंचते नहीं है rajbhawan. ऐसा पहली बार नहीं हुआ है, इससे पहले भी KK Pathak को rajbhawan की तरफ से बुलाया गया था, लेकिन KK Pathak वहां पर नहीं पहुंचे थे। ये दूसरी बार है जब KK Pathak को rajbhawan की तरफ से बुलाया गया है, लेकिन KK Pathak पहुंचे नहीं है।
दरअसल आपको बता दें कि यूनिवर्सिटीज के वीसी की मीटिंग को लेकर KK Pathak और rajbhawan जो है वो आमने सामने नजर आ रहे हैं। एक तरफ जहां KK Pathak ने वीसी की बैठक बुलाई थी, लेकिन उसमें कोई भी वीसी शामिल नहीं हुए थे, तो वहीं दूसरी ओर rajbhawan में वीसी और KK Pathak दोनों की बैठक बुलाई गई थी, लेकिन KK Pathak उसमें शामिल नहीं होते हैं। और कल तो KK Pathak को बाकायदा लेटर भेजकर बुलाया गया था, लेकिन फिर भी KK Pathak कल rajbhawan नहीं पहुंचे, RajPal से मिलने के लिए नहीं पहुंचे। सबसे बड़ा सवाल ये खड़ा होता है कि क्या एक IAS अधिकारी किसी rajypal से भी बड़ा हो गया है। फिलहाल कल इस खबर में इतना ही।